तो चलिए आज हम बनाएंगे कच्ची केरी का शर्वत जो हमारी शरीर को ठंडग देता है हमें लू से बचाता है और बहुती टेस्टी बनकर तयार होता है और यह सिर्फ 5 मिट में बनकर तयार हो जाता है तो चलिए फटापर से बनने वाली इस रेसिपी को हम शुरू करते हैं लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी छूटी सी रुक्वेस्ट है आपसे अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी प कर सकते हैं और इनको मैं अच्छी तरह से दो के और पहुंच के रखा हुआ है अब इनको हम काट लेते हैं तो इसका जो ऊपर का छिल्का है वह हम निकाल देंगे पहले प्रेंस टीज शर्बत पांच मेंट में बनके तैयार हो जाता है अब बहुती जादा टेश्टी लगता है और बहुती जादा पाइदे मंद भी रहता है यह कर्मियों में इस तरह से हम तीनों केरी को चीन के रेडी कर लेंगे अब आप मैंने चारों केरी को चीन लिया है वह इसकी जो चिल्के है वह मैंने इस तरह से निकाल दिये हैं अब चिल्कों को हम साइड में रख देंगे अब कर्यों को हम कट कर लिते हैं तो दिखिए इस तरह से आप पहले इसके बड़े बड़े पीसिस निकाल लीजिए क्योंकि बीच में जाली पड़ी हुई है तो बीच से करी कटेगी नहीं करें हरो दिखिये यहां पर क्यूंकि अपर इस तरह से इसमें से क्यारि में निकाल ली है यह जो बीच का है इसको हम साइड में रख देंगे इसका यूश नहीं करना है आप मैं आसलों का हम पल्प निकाल लेते हैं यहां निकाल लिया है यहां पर मोटी मुटई है झुट छुटा कर लेते हैं कर लेक्टाइब आप यहां पर हमें एक मिक्सी करा जार ले लेंगे और उसके अंतर ये सारी क appropriate अलदेंगे ऑड देंगे न द जो था सहरे कपकी घरी टारी में हम थंडा पानी ढाल देंगे के शर्वत में डालने के लिए मैं यहां से तुरा सा पुधीना कट कर लेती हूं पुधीना मेरे घर पे ही लगा हुआ है देखिए इस दिना से उपर-उपर से इनको कट कर लेंगे कि बहुती अच्छा फ्लेवर देगा यह तो देखिए मैं यहां से फ्रेश पुधीना ले लिया है और इस पुधीने को हम डाल देते हैं अपने केरी के अंदर और इसको हम पीश लेते हैं तो देखिए हमारी जो केरी थी वो अच्छे से पीश चुकी है यह देखिए अब इसमेर हम डाल देंगे शकर तो मैंने यहां पर बहुत ही खटी थी इसलिए मैंने हने यहां पर इतनी शकर का यूश किया है अगर आपके केरी कम खटी हो तो आप शकर की मात्रा को कम कर सकते हैं आप इस स्टेज पे शक्र डालेंगे तो जो शक्र है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी और अच्छी से मेला लेते हैं और देखें यहां पे भी शक्र हमारी अच्छी से मेक्स हो गई है यह दिखें अब इसको हम छान देंगे तो एक इस्टेनर ले लिया है और इसमें यह डाल देते हैं छानने के लिए तो दिखें यहां पे चंद चुका है अब यहां पे हम पाइन डाल देते हैं थोड़ा सा तो मिक्सी के जार में अच्छी तरह से धूल लिया है इसमें जितना भी एक्सरा लगा हुआ था वो सब हमने यूज कर लिया है इसको हम साइड में रख देंगे आदा चमच खाला नमक डालेंगे आदा चमच भुने हुई चीरे का पाउडर अब यह बहुत गड़ा है इसमें और हम पानी डालेंगे तो यहां पर हमारा कच्छी करी का शर्बत बनक एक दम तयार है तो चलिए इसको हम सब करते हैं प्रफ के उपर हमें अपना केरी कर शर्बत डाल देंगे तो दीखा आपने कितने जल्दी यह शर्बत बनके तयार हो जाता है तो इस तपती हुई गर्मी में आप इस रेसीपी का पास्ति और मुझे बताईएगा कि आपको यह रेसीपी कैसी लगी रेसीपी अच्छी लग भूत लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब पीजिए फिर से मिलूँगी नई रेसिपी के साथ थैंक्स पर वाचिंग